इस पार्ट में पिछले दो पार्ट के आगे की स्टोरी को बताया गया है और अब चलते हैं मोवी की एक्स्प्लेशन की तरह मोवी के स्टार्ट होते ही चार कॉलीज स्टूडेंट्स दिखाये जाते हैं जो वेस्ट वर्जिनिया में रिवर राफ्टिंग कर रहे होते हैं और On Da Spot Sophie मर जाती है, उसे देखकर Brent वहां से भाग जाता है, इतनी दिर में Alex भी वहां पर आजाती है। तब Three Finger सौफी की आँख खारा होता है, उसे देखकर वह फौरण वही पर छुप जाती है, इतनी दिर में ट्रे भी कुछ लकणिया लेकर वहां पर आ जाता है, वो थ्री फिंगर उस पर भी अटैक कर देता है वो किसी तरह अपनी जान बचाकर जंगल की तरह भागता है लेकिन थ्री फिंगर उससे भी पकड़के मार देता है और ब्रेंट भी इन मुटेंस के ट्रैक में फसकर उनका शिकार बन जाता है और उन फ्रेंड्स में अब सिर्फ एलेक्सी जिन्दा बच्ती है इसके बाद वेस्ट वर्जिनिया की जेल को रिखाया जाता है जहांबर कुछ कैदियों को लेकर दूसरी जेल में ट्रांसफर करना था और ये जमादारी तीन पुलिस आफिसर्स को दी गई थी वो टोटल कैदि पांच थी जिनमें एक था जैविस जो माफिय और्गनाइजेशन का हैड था और ये सब कुछ उसी के लिए हो रहा था उनका ट्रांसफर दो हफ़ते बाद होना था लेकिन पुलिस को ये पता चलता है कि जैविस के आदमें रास्ते में बस को हाईजेक कर सकते हैं और वो जैविस को छुड़वा कर ले जाएंगे और यही वज़ा है कि उन्होंने एमरजनसी ट्रांसफर प्लैन किया और साथ में अपना रूट भी चेंज कर दिया और उनका नया रूट वो खतरनाक वे था यानि पेपर मिल रूट वो सब कैधियों को बस में बिठा कर वहां से चल पड़ते हैं रास्ते में वो एक पुलिस स्टेशन पर स्टॉप करते हैं और वहां पर उन्हें शेरिफकार और डैप्यूटी लेन मिलते हैं और वहीं हमें त्री डोस भी दिखाया जाता है वो पिछले पार्ट में यह चोटा बच्चा होता है जिसे फीड़ कर रहा होता है लेकिन फिर भी वो सेट अपने पर चल पड़ते हैं तब थरी फिंगर आ कर उसुसा कर लगत है और वो थ्री फिंगर होता है, वो ट्रक के टायर में रेजर वायर फसाकर उसे पंक्चर कर देता है, जिससे वो बस पंड्रोल से बाहिर हो जाती है, और रोड से नीचे गिर जाती है, थ्री फिंगर ट्रक से उतर कर उन्हें देखने जाता है, लेकिन उस वक्त और उन पर हमला नहीं करता, पुलिस ओफिसर ने सब कैदियों को बाहर निकालता है और इसी दुरान मौके का फायदा उठाकर जैविस उसे गन चीन लेता है और तभी पीछे से पुलिस ओफिसर प्रेस लो आकर जैविस पर अपने गन तान देता है लेकिन इससे पहले के वो कुछ कर सकता एक चाकू आकर सीधा उसकी गर्दन में गुस जाता है जिससे मौके पर ही उसकी मौत हो जाती है सारे कैदि समझते हैं कि ये सब कुछ जैविस की आदमें कर रहे हैं और बस को पूरी तरह आग लग चुकी थी और वो किसी में टाइम ब्लास्ट हो सकती थी एक पुलिस ओफिसर वाल्टर भी बस के अंदर ही होता है और जब नेट चाबियां लेने बस में जाता है और जाड़ियों में से एक लड़की बाहर निकलती है जो नेट पर अटैक कर देती है और वो लड़की एलेक्स थी वो उन्हें बताती है कि यहाँ पर एक म्यूटन रहता है जो लोगों को मारने के बाद उन्हें खा लेता है लेकिन कोई भी उसकी बात पर यकीन नहीं कर रहा था हलांके वो राफ्टिंग के बारे में भी बता चुकी थी जिस पर जैविस उसे उनकी लोकेशन तक लेकर जाने का कहता है उसका बात करने का अंदास रिक्वेस्टिंग बिल्कुल भी नहीं था और वो उने वहीं दे जाती है और रास्ते में उने एक बस मिलते है जो बिल्कुल पल्टी हुई होती है जो पीछे से लॉक थी जैविस नेट को उसकी एक कैप चेक करने के लिए भेजता है और वहां पर उसे उसकी चावी और एक बंदूख मिल जाते है और वो गन वो वाल्टर को दे देता है और जब वो वैल्टर को चेक करते हैं तो वो देखते हैं कि वो पैसों से भरी हुई है इतने पैसे देखकर वो सब हैरान हो जाते हैं और जैविज उन्हें दो दो बैग उठा कर वहाँ से जाने को कहता है और सब लोग दो बैग उठा लेते हैं लेकिन वैल्टर जखमी था और वो बैग उठा नहीं सकता था जिस पर जैविज उसे जबरदस्ती बैग उठाने के लिए कहता है और मौका देखकर वैल्टर जैविज को शूट करने लगता है लेकिन बदकिस्मिती से उसमें गोलिया नहीं होती लेकिन इस बात के लिए जैविज उसे माफी नहीं देता वो सीधा उसके सर में गोली मार देता इस पर नेट कुछ भी नहीं कर सकता था क्योंकि वो मजबूर था पिर जैविज सब को आगे बढ़ने को कहता है लेकिन जैविज उसे गोली मार कर नीचे गिरा देता है एलेक्स उन्हें बताती है कि ये वो म्योटेंट नहीं है जिस पर जैविज को एक आईडिया आता है और वो थ्री फिंगर के लिए कोई प्लू छोड़कर आगे बढ़ता है जिसे जैविज पकड़ लेता है जिस पर विली फॉरण समझ जाता है कि ये उनके लिए बचाया गया एक ट्रैप है और वो जैविज को आगे दखेल तर उसे बचा लेता है जिसकी उसे बहुत भारी कीमत अदा करने पड़ती है वो अपने ही जान से हाथ दो बैड़ता है और जैविज उसे उसकी जान बचाने का बदला ये देता है कि वो उसकी टांके ही काट देता है क्योंगे ऐसा करने से विली उनके चिंट से अलग हो जाता है और वो आसानी से आगे बढ़ जाते है दूसरी तरफ पुलिस स्टेशन में डिब्यूटी लेन को दो दिन पहले मिसिंग हुए चार स्टूडन्स की लेड मिल जाती है और शेरिफ के पास नेट की अभी कोई कॉल भी नहीं आई थी जिससे वो काफी फिकरमंद होता है वो सोचता है कि शायद उनकी बस को किसी ने हाईजेक कर लिया है और वो लोगों को ढूनने जाता है और लेन उन कॉलिज स्टूडन्स को ढूनने जाते हैं दूसरी तरफ वो सब एक पुराने केवें में पहुंच जाते हैं और वो उसकी मदद से अपने जंजीरों को काड़ देते हैं वो थोड़ा आगी बढ़ते हैं तो वहां पर ख्रीफिंगर का ट्रॉक होता है और ट्रॉक को सड़क पर ले जाकर पूरी स्पीड से क्राफ फोड को सरक पर घसीटता है और वो इतनी शिदत से घसीटता है कि जब तक कि वो मर ना जाए पीछे से मोका देकर फ्लरड पर जैविस पर हमला कर देता है और तब एलक्स और नेट वहां से भाग जाते हैं जैविस फ्लरड को इतना मारता है कि वो अदमरा हो जाता है एक और कैदिए उसे वहां पर वैसे ही चोड़ कर चले जाते हैं चैरिफ उस बस पर पहुँच कर सारी इंफॉर्मेशन को आगे ट्रांसफर कर देता है यह करने के बाद वो अपने डॉक को लेकर नेट को ढूणने जंगल में चला जाता है ब्रेंडन जैविस को कहता है कि उन्हें पैसों को यहीं चोड़ कर नेट को ढूणना चाहिए जैविस उसकी बात मान लेता है और पैसे को कुछ टाइम के लिए वहीं पर छोड़ देता है और आखिर कार वो नेट को ढूण लेते हैं जैविस उसे मारना ही वाला होता है कि नेट उसे बताता है कि यहाँ पर एक watch टावर है जहां से हम वो किसी से contact कर सकते जैविस उसे आखरी मुका देता है और फिर वो उसे वहाँ पर ले कर जाता है और जैसे ही वो सब वहाँ पर पहुँचते हैं वो देखते हैं कि वाच टावर जलकर बुरी तरह राख हो चुका और इसे उन तेनों म्यूटन भायों ने जला दिया था। वहां पर कुछ ना मिलने पर जैविस नेट को शूट करनी लगता है। लेकिन बिल्कुल सही टाइम पर शेरिफ का डॉग उसे पकड़ लेता है। शेरिफ खुद भी ठीक वक्त पर वहां पर पहुँच जाता है। और उन्हें वहां से ले जाता है। लेकिन तब भी थ्री फिंगर द्रक्त पर बैटा हुआ एक बाला नीचे फैंकता है। फ्लरड की तरफ बढ़ता है। लेकिन इससे पहले ही थ्री फिंगर मॉलोट ओफ फैंक कर फ्लरड को जला देता है। और उसके साथ सारे पैसे भी जल जाते है। वह सब वहां से भागने की कोशिश करते हैं। लेकिन फिर से थ्री फिंगर का ट्रॉक उनके सामने आ जाता है और इस मर्तबा जैवेज एलेक्स को स्ट्रॉक के सामने फैंक देता है और वो एलेक्स को लेकर ही वहाँ से चला जाता है नेट उसे बचाने के लिए जाने लगता है और वहीं पर हमें जैविटी लेन की बॉड़ी भी मिलती है क्योंकि इससे पहले थ्री फिंगर उसे भी पकड़ कर मार चुका था ब्रेंडन वहां से भाग रहा होता है और इतने ही दिर में जैविज वहां पर आकर उसे मार कर बेहोश कर देता है वो आगे बढ़ने लगता है तब ही थ्री फिंगर वहां पर पहुंच जाता है और उन दोनों की बहुत बड़ी लड़ाई होती है जैविज फिंगर को इतना मारता है कि उसकी शकल ही बिगार दीता है और उसका फिज इतना बुरा बन जाता है कि वो पहचान में नहीं आता पहने से भी जादा लेकिन लास्ट में थ्री फिंगर ही जैविस पर भारी पढ़ जाता है वो उसकी खोपड़ी खोल कर उसका दिमाग खा लेता है और अपनी जीत को सेलिब्रेट करता है नेट को शेरिफ का डॉग मिल जाता है जो उसे एलिक्स के पास लेकर जाता है वो एलिक्स को चुड़ा कर वहां से निकलने लगते हैं लेकिन थ्री फिंगर वहां आकर उन पर हमला कर देता है थ्री फिंगर नेट को मारने ही वाला होता है कि तबी एलेक्स वो ही लकडी जिस पर थ्री डोस का सर रखा था वो थ्री फिंगर को पीछे से मारती है उसके अंदर घुसा कर उसे मार देती है और वो दोनों उसका ट्रक लेकर वहाँ से चल पढ़ते हैं और इतनी ही दिर में ब्रेंडन भी वहाँ पर पहुंच जाता है और उन दोनों को ट्रक से बाहर निकाल लेता है लेकिन थ्री फिंगर इतनी असानी से तो उनकी जान बख्षने वाला नहीं था और वो फिर से नेट को पकड़ लेता है लेकिन इस मरतबह नेट उसी का टूल पकड़ की उसमें गुसा देता है और उसे स्ट्रॉंग करने के लिए वो उसे ट्रक पर भी दे मारता है और foreign truck blast हो जाता है और उसके साथ ही three finger भी जल जाता है Nate Brandon को अजाद कर देता है और उसे वहां से जानी देता है कुछ दिर बाद उनकी पूरी फोज वहां पर पहुंच जाती है और Nate और Alex की जान बच जाती है लेकिन कुछ दिन बाद Nate पैसों के लालच में दुबारा वहां पर आता है लेकिन कोई पीछे से उसको मार देता है और वो कोई और नहीं Brandon था जिस पर belief करके उसने उसे रिहा कर दिया था Brandon वो पैसे उठा लेता है लेकिन तबी एक और mutant बहां पहुंच जाता है और उसे भी मार देता है और किसी को भी नहीं पता चल सका कि वो mutant कौन है और आज तक ये सवाल बन कर ही रहा और इसके साथ ही movie end हो जाती है